नमस्कार सर मेरा नाम राजु है आज का टॉपिक है कि क्यों 90% पिपुल जो है फैनेंसियल फ्रीडम नहीं पा सकते हैं उसके अंदर जब गुसेंगे तो पता चलेगा यह जो रीजन है सबसे बड़ा रीजन है महंगाई तो इस वीडियो को हम पार्ट बन और पार्ट टू मे कवर करेंगे पहले जो सब जानना चाहते हैं पहले इसके बारे में कवर करेंगे एक उधारन लेते हैं कि आज से कफी सालों साल पहले सव रुपिया जब लेके जाते थे तो पूरे एक महिने का रासन बैल गाड़ी में भरके लेते थे अब पूरा परिवार लोग छक्ये खाते थे आज दिन इसा आ गया है कि बच्ची को बोलते हैं 100 रुपिया देते हैं और 2 किलो टमाटर लेकिया हो जो बस इतना ही होता है और कभी एक जमाने में पूरा बैल गाड़ी भरके एक महने का रासन पूरे परिवार के लिए आ जाता था तो इसी पर मैं हमेशा बोलता भी हूँ कि आज से 20 सल पहले आपके सहर का जो भी अमीर ब्यक्ति था आज वो अमीर नहीं है और आज जो अमीर है 20 सल के बाद देखेंगे तो वो अमीर ब्यक्ति नहीं होगा उसके पीछे क्या है महंगाई तो इसको कैसे समझते हैं कि माल लिजे किसी ब्यक्तिक पास आज से 20 सल पहले एक कोड़ पिया था जिसके पास एक कोड़ हो गया उस हर का उस समय सबसे अमीर ब्यक्ति होगा तो इसने ऐसा सोचा कि मैं 20 सल और जीवन यापन करने के लिए है उसके बाद उपर चले जाएंगे तो उन्होंने ये किया कि उनका खर्चा लगवग 40 जर्वे पर मन्त है तो उन्होंने एक कोड़ को 20 सल का प्लानिंग किया तो 240 मन्त लगवग 200 मन्त एक को 250 मन्त से 200 से 40,000 रुपया 40,000 रुपया सब में भार करके बांद बांद के रखता गया जैसे जैसे मन्त बित्ता गया हर मेंने वो इसी तरह से खर्चा की किया रुमाल निकाला 40,000 खर्चा हुआ चलो आगे बढ़ो फिर अगले मेना इसे-इसे करते गए दो साल के बाद जो 40,000 रुपया काम चल रहा था उसके अगले साल पता चल रहा है कि 50,000 खर्चा हो रहा है जो पीछे 40,000 में जेवनी अपन हो रहा है अब 50,000 करना पड़ा है तो दुसरे रुमाल से भी 10,000 भी निकालना पड़ रहा है फिर दो साल के बाद देखा कि अब 50,000 में भी काम नह सब्सक्राइब और एइसा दोर आता है कि अंत्काल में अगर जिंदा बचे पांस साल दस साल पन्दरा साल और भगवान अगर ज़्यादा महरवान वे ज़्यादा पुजा पाठ करते हैं तो 20-25 ताल अगर जीए तो पैसा होत में है नहीं तो हो गया ना विस साल पहले जो अम सब्सक्राइब सब्सक्राइब दिया आप बुलावा आता है जिस प्रेस्टसिजिस ए यह विचार तो गरीब हो गया इसको भुलावा भी आ गया यह सारे लोगत अमीर हो गया तो इस इस्थिती में करना क्या है जब आपका अच्छा अमेह हो तो इसटेंड बाइ सोर्स अपने जीवन यापन के लिए बनाना है घर है जमीन है गाड़ी है मझ्ली यह बीम डब यह सब है लेकिन एक सोचो कि एक सबय में सब अचानक से चला जाए तो एक इस्टेंड बाइस वरना चीहे जहां से आपको जीवन यापन करने के लिए किसी से मांगना ना पड़े इसके लिए मात्र 10% जितना भी प्रोफिट हो रहा है बेनस से सबसे उसका 10% आप राइट डिरेक्शन में परिसा इंवेस्ट कीजिए और अगर राइट डिरेक्शन का बात करें तो धरती पर अभी तक मचमच फंड से पर्षाइब लगीगा इस टारे सेपी वेबसाइट में जाके आप सारा ये बिदाओट लॉग इन किये वे सब कुछ यूज कर सकते हैं तो हमने चाओदा नंबर पर यहां पर सारे केटेग्री हैं हमने चाओदा नंबर को यहां पर सेलेक्ट किया है है अब रिड एग्रेस किस फंड में कितना पैसा है तो यहां पर देखते हैं एस बी एक्विटी हैबरीड में 54,000 कोड़े आइसेसी पोडिंसल में 21,000 कोड़े HDFC में 18,000 कोड़े मैं बोलता भी हूँ बैंक वाले मुचल फंड में पैसा लगाना है सेफ सेफर सेफेश इतना ज़्यादा पैसा है कि भागेगा तो कहां जाएगा पूरे पुर्थविय को कहीं भागना पड़ेगा मंगल गरह पे सुर्ज गरह पे कहां भागेगा सब अगर आईसे एसी का बात करें तो मिलेगा तो उतना ही साथ लग बीजर यहां भी मिला था यहां पे बैलेंस बचा है 28,68 जबकि HDFC का बात करते हैं तो 26,25 बैलेंस बचा है 15% का रिटरन है यह मैंने 10 साल के लिए बात किया अब हम यहां पे नाटक चेंज करते हैं 10 साल के जगा 15 साल करते हैं और सर्मिट करते हैं वही 10 लाग रुपया वही 6,000 रुपया AEM बाइज म अब यहां पे देखते हैं कि 98 में 10 लाग रुपय रखा था और 6,000 रुपय परमंथ लेना शुरू किया तो 18 लाग वापस ले लिया लगाया 10 लाग था 18 लाग उससे ज़्यादा मुलधन से ज़्यादा खा भी लिये अब बाइलेंस बचा है 60,47,000 ए 11% का रिटरन अगर आदित विरला एक्विटी अब बाइलेंस बचा है और खाया कितना था 18 लाग रुपया बैलेंस कितना बचा है 4,87,19 परशन का रिटरन इस फंड ने जनरेट करके दिया है जबकि SBI ने 11 परशन का रिटरन जनरेट करके दिया है पीछे बात करें पीछे अगर कब से कब तक 98 से लेके 2023 तक तीसरा यहां पर 98 में 10 लाग रखा था तो 6 जर पे लिया 18 लाग ले लिया एक करोड़ तीस लाख बैलेंस बचावा है दोनों को जोडते हैं तो एक करोड़ तालीस लाग 14 परशन का रिटरन यहां पर जनरेट करके दिया है तो इस तरह से स्टेंड वाई पैसा यहां पर लगाना ह तो आप महंगाई से हमेशा लड़ते रहेंगे और टॉप के अमीर आदमी उस सहर में हैं तो आगे भी बरकरार रह सकते हैं इसका संभावना है नहीं बरकरार रहें कोई मतलब नहीं कि टॉप रहें क्या रहें नहीं उससे मतलब नहीं हमें अपने जीवान यापन करने के ल गुर्टी और बांगाएं पowana अफंसे चालिवाजी को अगर समझना है पार्टू में पहले एक राजा हुआ करता था Uraja बोलते हैं इस टापू पे एक टापू है चारों तरफ समुंदर ही समुंदर है तुम सब लोग हमारे परजा जो भी काम करके आओगे और वो काम अगर अच्छा हो हमारे अन्याई देखेंगे अस्छा हुआ तो एक काला पत्हर देंगे और उस काला पत्हर इसा करना पड़ेगा कि इस इस टापू को स्वर्ग बनाना पड़ेगा राजा ने इसा नियम बना दिया सब लोग उसमें लगे हुए फिर राजा चले गए राजा का बेटा या वो भी इसी पर्था पे चलते रहे नियम कनुन पापा जी ने बना दिया था चलते रहे फिर ये बेटा ये बेटा ये बेटा उनका बेटा उनका बेटा इस तरह से करते गए ऐसे करते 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 वो टापू जो है सोने की चलिया बन गई फिर एक बेटा जनम लिया बोला मैं जो बेटा जनम लिया हूँ न उस सब का बाप हूँ पीछे जितना राजा बाजा होगे अप बंद करो सब नियम कानून इस अब नहीं चलेगा कि काम करके आओगे देखूंगा पत्थर दूँगा सब नाटक बंद इस अब नहीं होगा कोई देखेगा निन निगरानी फिगरानी कुछ ने हटाओ सब सारा पत्थर वापस करो गाओं का सारा पत्थर टापू का सारा पत्थर काला पत्थर अपने पास रग लिया राजा फिर मिटिंग बुलाया कौन-कौन बेपारी है कौन-कौन बला-बला काम करता है उसको हम करजा देंगे ये करजा करजा क्या है ये करजा करजा ये वालटी तो राजा ने दस आदमी को चुना बोला आप वेपारी करोगे वेपार करोगे आम बेचो लीची बेचो टेंडर गाड़ो बाजा बजाओ जो भी करना है ये दस आदमी तो पहली बार इस दस आदमी को सवसो पाला पत्थर दिया अब बुला बदले में 10% का ब्याज है तो आपको 10% के दर से 110 पत्थर लटाना है सारी बेप्यारी ने सुचा इसमें कौन सा बड़ा बात है कमा के 110 पत्थर लटा देंगे तो 700 पत्थर 10 लोगों को दिया तो 1000 पत्थर मिल गया अब राजा को लेना है 1100 पत्थर पूरे टापूपे 1000 पत्थर ही दिया 10% के दर से उनको लेना कितना है काटज में लिखित में 1100 अब सारा बेपारी सुचने लगा कि भाई हमको तो 110 लोटाना है तो कैसे करें तो पहले क्या होता है एक पथर दिया एक किलो आम ले लिया एक पथर दिया लिची ले लिया एक पथर दिया अंगूर ले लिया बराबर एक किलो ले लिया अब इसने सोचा कि भाई राजा को तो लोटाना पड़ेगा तो बोला ए तो अगले साल फिर हुआ बोला भाई ऐसा तो फिर लोटाना पड़ेगा ज्यादा एक खाम करते हैं आठ सो ग्रम देते हैं एक पथर दिया पहले एक पिलो मिलता था कभी जब सोने कचलियां हुआ करता था अब आठ सो ग्रम मिला सब को आठ सब चीज आठ सो ग्रम फिर सालों साल पुता रां पांसे साले बाद पता चलता है कि अब एक पत्थर में पथंप सो ग्रम अंगुर पांस्व ग्रम आम औस लीची मिल रहा है अब एक परिवार ऐसा है जो खोपड़ी लगक सोचता है भाई इतने में तो अपना पेट भरन होता नहीं हमको तो हराल में एक केजी ही चाहिए परिवार के जीवन या अपन के लिए तो दो पत्थर बिचारी को देना पड़ रहे हैं उनको दो पत्थर देना पड रहा है अब सालों साल बिता गया बिता गया बिता गया अब उस एक केजी अंगूर के लिए सो पत्थर देना पड़ रहा था कभी जवाने में एक पत्थर में काम चल जाता था अब सो पत्थर देना पड़ रहा था आज के डेट में भी देखेंगे एक किलो आम खरीदने के के लिए 100 रुप्या तिना पड़ता है। हमारे दादा जी पर दादा जी कहते हैं कि एक रुपिया में एक किलो आम लेते थे। तो चालवाजी यहां पे यह है किसी एक का लालच। राजा का बिटा जो उसने कहा हम सब का बाफ है। सडॉन एक आदमी का लालच सबसे टॉप में जो एक आदमी कोई है उसका लालच पूरी दुनिया के लिए महंगाई का सबब बन गया है पूरी दुनिया का हम सब उसके लिए काम करते हैं उसके लिए काम करते हैं अब टापू का सारा लोग राजा के लिए काम करते हैं, राजा को भी आज जाएगा, राजा को भी आज जाएगा, पहले इसा था नहीं, तो ये महंगाई का चक्कर न, बड़े बड़े इंग्लिस मीडियम में पढ़के आएंगे, सब कुछ करेंगे, और ये जो बात है न, इ महंगाई, महंगाई क्या है, अभी फिर से एक गहराई में समझते हैं, कि 10 लोगों को 100 पत्थर दिया, 10 ही लोग था मालो टापूपे, वही 10 लोग था, 100 पत्थर दिया और बोला 110 पत्थर लटाना है, तो इस 10 बंदे में आपस में कुछ ऐसा लेल दिन करेंगे कि 110 राजा क करना पड़ेगा ये 9 लोगों को, कि एक बेखती का 10-10 सिक्का इसके पास, 10-10 पत्थर इसके पास आ जाए, तो 10-10 पत्थर जब आ गया, 9 आदमी के पास 100 पहले से है, वह जो भी बिजनस कर रहे है, 100 उसके पास है, अब ऐसा कुछ चालबाजी किया, कि किसी ना किसी का अटा गया, उसको गोल्ड मेटल मिल गया, प्राइज भी मिल गया, इनॉस्मेंट भी हो गया, रिंग टोन, टीवी, मोबाइल सब पे पेपर पे चपने लगा, कि ये 9 आदमी इमांदार, देश की तरकी करने वाला, ये वो ताम जाम सब हो गया, अब एक आदमी बेचारा, इसके पास 10 पत्थरी बचा, क्योंकि 10-10 पत्थर तो 9 आदमी हो बढ़ गया, सो पत्थर उसके बाद भी था, अब इस बेचारा के पास 10 पत्थर बचा, इसने सुचा, कि इमानदारी से सत्ती के रास्ते पे चलेएंगा, किसी को 1 किलो की बदलि 900 करण क्यों देंगे, किसी क को एक किलो के बद दिली आठ सो पथर में एक किलोवेंगोर एक पथर में एक किलो उंगूर आ już जाना वह जीसे बनाया था हम उसी रास्ते पर चलते रहेंगी सहलкі बना संवान औलेDer सामोहिक आत्मत्या करना पड़ा, तो जितने लोग वर्ल्ड में आत्मत्या कर रहे हैं, बोलते हैं ये कर लिया, वो कर लिया, किसान कर लिया, इसका मतला वो प्योरा का पूरा इमंदार था, सत्ती के रास्ते पर चलने वाला था, लेकिन हम सब लोग जो बच गए, किसी में चालबाजी कम नहीं है, ओ भरपूर चालबाजी बना है, किस से ठगलू, किस से लेलू, कितना आमीर बन जाओ, पर जो जा रहा है, वो सही रास्ते पर है, अब घर का समान एक तिन ऐसा आएगा, कि इस बिचारे का, घर का समान निलाम होगा, क्यों, वही, करजा करजा क्या है, ये करजा करजा, वो राज़ोग पैसे लटाना है, तो घर पे करज लेना पड़ेगा, जितने लोग हैं किसान भाई लोग, इसी तरह से लोल लिये हैं, और सब का, करजा करजा में चल रहा है, ऐसे में न, हिंदी जगत का एक गाना मुझे भी याद आ रहा है, चारोत्तर पहराल लगा है अब सरान का, ये वक्त है मेरे तुमारे इंतहान का, बहुत कठिन है डगर पन घट की, बहुत कठिन है, आज से सौ साल पहले, दादा पर्दादार ना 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 नी जैसे जीते थे, आज वैसे नहीं जी रहे हैं, क्यों, किसी एक व्यक्ति का लालच सब पे हावी हो गया है, आपको इसी तरह, या उसी तरह, मच मच फंड में कुछ और करना है, इन्वेश्टमेंट के बारे में समझना है, तो इस नमबर पे मुझे वाटसप कर सकते हैं, इस्टारसैपी.डाट इन, जो हमने खोपली लगा एक देफसाइट बनाया है, वो लाइव हो चुका है, बिना लोगिन किये हुए, इसके बारे में लोगों से पान खाईए, चाय पीजिए, चर्चा कीजिए, धीरे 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 चर्चा कीजिए, वीडियो अच्छा लगे, तो वाटसप इन्वेश्टी में दोस्तों पीचिस से जरूर सेर करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं, तो लाइक इन से जरूर करें, थेंक्यू सो मच्छू